Hi guys welcome back to my channel तो आज है हमारा 4th roza और आज हम जाने वाले हैं Iftar करने बीच पर। मैं तो इतना एक्साइटेड हूँ। कल जहाँ पे हम गए थे ना तो उस टाइम तो अंधेरा हो रहा था तो फिर हमने सोचा कि हम ना आ, मतलब आज की Iftar हम वहीं पर करेंगे। तो सारा सामान बन रहा है और पैक करा पैक करके मतलब हम लोग लेके जाएंगे और Iftar हमारी वहीं पर ही होनी है। तो रात में हम लोग ना तीन बजे तक घर पर आए। उसके बाद हमने सहरी की, आ, पी, वो सॉरी चीज़ी पराठा खाया हम लोग ने सबने। उसके बाद हम ना नमाज़ पढ़कर सो गए और फिर उठे हम आ, ऐसी एक बजे या फिर डेढ़ बजे उठे और फिर अपने जो अपने काम पेंडिंग थे सबने वो निपटाए। उसके बाद फिर हम Iftar बनाने लग गए। अब हमारे यहाँ पे Iftar बन रही है और फिर वो सब लेके हम जाएंगे बीच पर Iftar करने। मतलब मैं ना अपने हस्बैंड से बोल रही थी और एक बार Iftar ना बीच पर करेंगे क्योंकि अभी आजकल ना मौसम अच्छा है, कुछ दिन बाद ना दस पंद्रह दिन बाद ना मौसम बहुत गर्मी हो जाएगी तो फिर मज़ा नहीं आएगा। तो फाइनली आज हम जा रहे हैं, तो मैं आपको दिखाती हूँ प्रिपरेशन क्या क्या हो रही है किचन में। <laughs>
तो ये हो रही है इफ्तारी की प्रिपरेशन। चाट वगैरह तो सब बन चुकी थी, फ्रूट चाट और दही फुल्की ये सब, चने वगैरह। अब बन रही है पकौड़ी। मैंने बताया था कल वाले व्लॉग में मेरे जो अंकल हैं ना वो इतनी अच्छी पकौड़ी बनाते हैं, उनकी पकौड़ी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनकर आती है, मतलब बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आप मुझे कमेंट बताना आप लोग अपनी पकौड़ियों में क्या क्या ऐड करते हो। हमारे यहाँ तो होता है आलू, प्याज और हरा धनिया, मिर्ची और, और वो भी पुदीना भी, ये सब मिक्स करके बेसन में नमक मिर्च डालकर ये सब बनाते हैं। आप लोग बताओ आपके यहाँ पे कौन सी पकौड़ी खाई जाती है, या फिर गोभी वाली पकौड़ी या फिर मिक्स वाली, मिक्स सब्ज़ी वाली पकौड़ी, ठीक है कमेंट में बताना। यहाँ पर मेरी कज़न बोलती है मैं रेडी होने जा रही हूँ। मैंने बोला कि क्या ज़रूरत है, बीच पर ही तो जा रहे हैं। उसके बाद ना हमने ना ठंडी करके पकौड़ी को पैक किया, क्योंकि अगर हम ऐसी कर देते ना तो वो ना सौगी हो जाती, वरना तो क्रिस्पी रहती है अगर ठंडी करके करोगे तो। और ये सारा सामान पैक हो चुका है।
आपके साथ ऐसा होता है कि अगर आपकी नींद पूरी नहीं होती आपके डार्क सर्कल जाते हैं। मेरे साथ तो यार ऐसा होता है अगर मेरी एक दिन भी नींद पूरी नहीं होती ना, मेरे डार्क सर्कल्स तो ऐसे आते हैं भू भू।
और ये सारा सामान पैक हो गया, हमने डाइनिंग टेबल पे रखा और फिर हम निकल गए अपनी लोकेशन पर। यार पता है क्या हुआ, कल रात में हम लोग बहुत लेट आए थे और आप मतलब रात की नींद तो रात की नींद होती है, आप जिन दिन में भी चाहे जितना सो लो, पर जो रात की नींद होती है भाई वो बेस्ट होती है। तो फिर इसलिए ना मेरे को तो ऐसा होता है कि अगर मेरी नींद पूरी नहीं होती है तो मेरे डार्क सर्कल्स एकदम आ जाते हैं। आप बताओ आपके साथ होता है ऐसा? अगर होता है तो आप क्या करते हो, कोई सॉल्यूशन वगैरह है इसका? <laughs> मेरा तो ये होता है फिर मैं दो दिन अच्छे से सोऊंगी, फिर मैं अपने डार्क सर्कल्स थोड़ा कवर कर लेती हूँ। <laughs> मेरे साथ ऐसा है। क्या ये देख रहे हो व्यू कितना सही है ना, लेकिन इस बार ना देखो आप देख रहे होंगे वीडियो में कि धुंधला धुंधला सा दिख रहा है, मतलब हल्का हल्का सा धुआं धुआं सा दिख रहा है।
तो यहाँ पे ना थोड़ा सा फॉग आया हुआ था, क्योंकि अब गर्मी स्टार्ट हो गई है ना तो हल्की हल्की ह्यूमिडिटी भी स्टार्ट होने लगी है, हल्की हल्की, अभी इतनी नहीं है, बहुत ही लाइट है, पर हाँ है मॉइस्चर अभी। और ये जितना भी है ये सब कॉर्निश है। हमारा पहले प्लान बना कि हम यहाँ रुक के Iftar करेंगे, मैंने क्या बोला कि नहीं, बीच वहीं पर ही जाएंगे जहाँ पे लहरें आ रही हैं। वहाँ पे ना, जहाँ पे अभी हम जा रहे हैं वहाँ पे इतनी अच्छी लहरें आती हैं ना, मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी, उसकी मैंने वॉइस ऑन रखी है तो वो भी सुनना ही। फाइनली हम अपनी लोकेशन पे पहुँच गए हैं। ये देखो, हम कल रात में जो मैं दिखा रही हूँ ना, यहाँ पे गए थे पत्थरों पे चढ़कर। हमारा प्लान था वो एंड पर जाएंगे, लेकिन हम आधे पार करके ना हमें लगने लगा डर, <laughs> क्योंकि इसमें कॉकरोचेस थे, कीड़े वीड़े थे ना, इसलिए मैं कहा यार कोई काट वाट ना ले, इससे बेहतर है वापस आ जाओ। <laughs> उसके बाद यहाँ पे हमने टेबल वगैरह बिछाई और अपने जितनी भी इफ्तारी थी ना सारा सामान निकालना स्टार्ट कर दिया, सब चीज़ जो भी हम पैक करके लेकर आए थे। और मुझे कमेंट में आप लोग ये भी बताना, आपने कभी बीच साइड Iftar किया है? मेरा बड़ा मन था मैं कभी बीच साइड इस Iftar करूं या फिर पिकनिक करूं, कुछ भी इस टाइप से, क्योंकि मैं बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखती हूँ और मुझे ना बड़ा अच्छा सा लगता है, पता नहीं क्यों, पहाड़ों की साइड करना, वहाँ जाके मैगी खाना, ये सब चीज़ें। आप बताओ, आपको, आपको है ऐसी चीज़ें, मतलब आपको ही मन करता है? मुझे कमेंट नहीं बताना, मेरे को तो ये सब चीज़ें बहुत पसंद है। उसके बाद मैं सोच, मैंने सोचा कि आओ चलो आप सबको बीच दिखाते हैं, मैं लेके जाती हुई। और यहाँ पे सबसे बेस्ट चीज़ क्या होती है, अगर आप कभी भी ऐसी रेतीली जगह पे जाओ या पत्थरों वाली जगह पे जाओ ना, हमेशा स्लीपर पहन कर जाना, कभी भी सैंडल पहन के मत जाना। और अगर पत्थर वाली जगह पे जाए तो शूज़ ही पहन सकते हो, वरना अगर पानी वाली जगह पे जा रहे हो तो हमेशा आपको स्लीपर ही पहन के जाना है, क्योंकि भाई आप सही से चल नहीं पाओगे, एंजॉय भी नहीं कर पाओगे अगर आपके पास स्लीपर नहीं होगी। और यहाँ पे मैं अपना लोअर ऊपर कर रही हूँ कि गीला ना हो जाए बस पानी में, पर लहरें इतनी अच्छी आ रही थी और ना ठंडी ठंडी हवाएं भी आ रही थी, बहुत अच्छा मौसम था, मतलब फुल ऑन हम लोगों ने एंजॉय किया यहाँ पर पानी में और लहरें आती हुई, क्योंकि मैं, मैंने ना दूसरी बार मैं बीच देख रही हूँ अपनी लाइफ में, आ, नहीं दूसरी नहीं तीसरी बार मान लो, कल भी मैंने सेम ही बीच देखी थी, तो इसलिए एक बार पहले देखी थी, तब उस टाइम ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा थी, तब मेरा मन नहीं था कि वहाँ जाओ और बैठो, क्योंकि इतनी गर्मी थी, इतना गंदी वाली गर्मी थी कि मन नहीं था। पर यहाँ पे मैंने खूब इंजॉय किया, सुकून वाली जगह थी, यहाँ पे बिल्कुल भी क्राउड नहीं था, बस एक दो फैमिली थी। और अब ये वेव्स की आवाज़ सुनो। और अब हम लोग यहाँ पे Iftar का वेट कर रहे थे कि जल्दी से अब Iftar हो। Iftar से ना पहले ये होता है दिमाग में, यार जल्दी से ना ये वाली चीज़ खाऊंगी, वो चीज़ खाऊंगी, ये खाऊंगी। और जब फ्रूट्स देखते हो ना यार बस फ्रूट्स खाऊंगी, और उल्टा मेरे साथ तो अपोजिट होता है।
मैं ना सबसे ज़्यादा ना ऑयली चीज़ खाती हूँ, जैसे पकौड़ी हो गई या समोसे हो गई, ये सब चीज़ें बहुत खाती हूँ। और मैं आपको खजूर दिखाते हुए, और अब हो गया था Iftar का टाइम, तो हम लोगों ने पहले दुआ की और फिर Iftar का टाइम हो गया था, फिर खजूर वगैरह खाई। आप लोग भी मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा, मैं आप सबको अपनी दुआओं में याद रखूँगी, ठीक है। यार पता है छुट्टी वाला दिन तो ऐसा बीतता है मेरा, ऐसा गायब हो गया, मतलब पता नहीं कब आया कब ख़त्म। उसके बाद मैंने यहाँ पे फ्रूट्स लिए। मेरा मैं फ्रूट्स बहुत कम खाती हूँ, मैं पहले पकौड़ी खाती हूँ, बाद में ये सब देखती हूँ। <laughs> पहले तो ये रहता है रोज़े से पहले यार ये वाटरमेलन खाना है, ये तो प्यास बुझाएगा ये वो, लेकिन नहीं, सबसे पहले मैं पकौड़ियाँ खाती हूँ। और ये है तुकमलंगा शेक, और इसकी वीडियो मैंने शूट नहीं की, मैं सोची थी करूँगी लेकिन मेरे को बिल्कुल टाइम नहीं मिला। उसके बाद ये थी दही फुल्की। आप मुझे कमेंट में बताओ कि आपके यहाँ दही फुल्की में कौन सी चटनी डलती है, ग्रीन वाली डालते हो या फिर रेड वाली? मेरी जो मम्मी है वो तो रेड वाली डालती हैं, लेकिन जो मेरी काका है वो ग्रीन वाली डालती हैं। <laughs> और चने, ये रहे हमारे चने, चने खाए मैंने, वो थोड़े से चने खाए थे, मतलब एकदम ना फुल सा हो गया था, मतलब बहुत सारी चीज़ें वैसे खाई थी, ऐसा नहीं है। <laughs> नमाज़ पढ़ी, उसके बाद ये सब के बाद फिर हमने चाय पी, ये देखो चाय। और बस अपना सब कुछ खा पी के मैं आपको एक राउंड दिखाती हूँ यहाँ का। पता है रात में ना ये पानी इतना ख़तरनाक लगता है मुझे ना, ये पानी से रात में डर लगता है, मुझे डरावना सा लगता है, मुझे <laughs> नहीं पता। आप लोग अपने एक्सपीरियंस बताओ आपको कैसा लगता है। और मैं यहाँ पे दिखा रही थी, हम लोग वहाँ बैठे थे, जो दो कार्स दिख रही हैं उसके बीच में हम लोग बैठे थे। मैं बस एक राउंड दिखा रही हूँ, यहाँ पे लहरें आ रही है, पर इस टाइम का सीन ऐसा लगता है बहुत डरावना। मैं ना पानी के पास जाके खड़ी हुई और पता नहीं अचानक से मुझे डर सा लगा, मैं भाग कर आ गई। अब बस ये सब करने के बाद हम गए तराबी पढ़ने, क्योंकि आठ बज गए थे। तराबी पढ़ कर आए, वहाँ पे हमें एक एक डेढ़ घंटा लगा। और नमाज़ पढ़ने के बाद हम लोग निकल गए अपने घर के लिए, क्योंकि अब ना अच्छा खासा डेढ़ घंटा मतलब Iftar के बाद ये होता है कि बस आपका मुंह ना चलता रहना <laughs> चाहिए। ये ये खा ये खाने के लिए भूख लग रही है, वो खाने के लिए, मेरे साथ तो होता है भाई। रोज़ा खुलने के बाद ना मेरे को चाहिए होता है कुछ ना कुछ खाने के लिए। हम घर पहुंच गए। अब घर पहुंचने के बाद हम लोग ने खाना खाया। मेरे यहाँ पे बना था मसूर चावल। मुझे ना मसूर चावल विद इमली की चटनी इतनी सही लगती है ना, मसूर चावल इमली की चटनी खाई मैंने, इतनी मज़ेदार। अगर आपने कभी नहीं ट्राई करी ना तो एक बार इन तीनों का कॉम्बिनेशन ट्राई करना, बहुत बहुत मस्त लगता है।
तो अब यहाँ पे मैं अपनी वीडियो एंड करती हूँ। I hope आपने ये छोटा छोटा सा नहीं थोड़ा बड़ा हो गया वाला व्लॉग फाइनली आपने एंजॉय किया हो, अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। और अगर मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जाओ और सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। Okay bye.